दोस्तों मेरे पास ये जो डिवाइस है Realme ब्रांड की है और इसका मॉडल नंबर है Realme Narzo 50a। ध्यान से सुन लीजिए, मॉडल नंबर है Realme Narzo 50a। डिवाइस में प्रॉब्लम यह है दोस्तों कि डिवाइस हमारी पूरी तरह से pattern लॉक है। तो वीडियो को ध्यान से देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको इस डिवाइस को अनलॉक करने का बिल्कुल फ्री तरीका बताऊंगा। मेरे इस वीडियो को देखने के बाद घर बैठे बैठे विदाउट किसी विदाउट laptop बिल्कुल फ्री में आप Realme Narzo 50a का pattern, pin या password lock बहुत आसानी से रिमूव कर पाएंगे। एक चीज और दोस्तों, जब आप डिवाइस को अनलॉक करते हैं, ठीक है, तो इस कंडीशन में आपकी डिवाइस FRP लॉक हो जाती है, यानी कि जीमेल अकाउंट लॉक हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है दोस्तों क्योंकि आप कोई भी न्यू डिवाइस लेते हैं तो उसमें प्ले स्टोर का यूज करते हैं और उसमें आप कोई भी जीमेल अकाउंट आप ऐड कर लेते हैं। इन केस अगर आपको वो जीमेल अकाउंट नहीं पता होता है और आप मेरी वीडियो को देखकर या किसी भी वीडियो को देखकर जब आप डिवाइस को हार्ड रीसेट करके अनलॉक करते हैं तो इस कंडीशन में डिवाइस आपकी FRP लॉक हो जाती है, यानी कि जीमेल अकाउंट लॉक हो जाती है। ठीक है, तो इस वीडियो में मैं आपको Realme Narzo 50a का pattern, pin, password lock remove करने का तरीका बताऊंगा। उसके बाद डिवाइस का FRP लॉक कैसे रिमूव करें, यानी कि google account कैसे bypass करें, ये भी मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। इसलिए प्लीज वीडियो को ध्यान से देखिएगा। ठीक है, अभी भी देख सकते हैं डिवाइस पूरी तरह से pattern लॉक है। ध्यान से देखिए कैसे इसे अनलॉक करना है। सबसे पहले आपको इसे पावर ऑफ करना होगा। पावर ऑफ करने के लिए पावर बटन को आप प्रेस एंड होल्ड करके रखिए और सबसे पहले आप डिवाइस को पूरी तरह से पावर ऑफ कर लें। ठीक है, तो यहां से मैं डिवाइस को पावर ऑफ कर लेता हूं। ठीक है, ये पावर बटन को आपको कंटिन्यू प्रेस करके रखना है और डिवाइस को आप पावर ऑफ कर लें। ओके, डिवाइस पावर ऑफ हो गई। अब देखिए दोस्तों, यहां पे आपको करना क्या है, वॉल्यूम अप, डाउन और पावर, ये तीन बटन है। ठीक है, आपको सिंपली करना क्या है, डाउन बटन को प्रेस करके रखना है। ठीक है, ये देखिए डाउन बटन को मैंने प्रेस किया। ओके, और अब दोस्तों डिवाइस को मैं ऑन करूंगा, तो यहां से मैं डिवाइस को ऑन करता हूं। ध्यान दीजिए, डिवाइस जैसे ही ऑन होगी दोनों बटन से फिंगर हटा लेंगे। डिवाइस ऑन हो गई ना, दोनों बटन से फिंगर हटा लेंगे। और अब दोस्तों आपको वेट करना है डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने तक। ठीक है, अभी देखिएगा डिवाइस आपकी पूरी तरह से रिकवरी मोड पर एक्टिव हो जाएगी। आप वेट करिए और ये देखिए डिवाइस हमारी कंप्लीटली रिकवरी मोड पर एक्टिव हो गई। अब दोस्तों यहाँ पे लैंग्वेज आप देख सकते हैं चाइनीज और इंग्लिश लैंग्वेज है। हमारे लिए जो कंफर्टेबल लैंग्वेज है वो है इंग्लिश, तो आप सिंपल इंग्लिश पे क्लिक करें। इंग्लिश पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस दिखेंगे। आपको डिवाइस को अनलॉक करना है, इसलिए आपको क्लिक करना होगा फॉर्मेट डेटा पे। तो फॉर्मेट डेटा पे मैं क्लिक करता हूं। अब यहां पे ध्यान दीजिए, ऊपर की तरफ लिख के आ गया फॉर्मेट डेटा, यहां पे लिखा प्लीज इंटर वेरिफिकेशन कोड और यहां पे देखिए चार अंकों का कोड है। ठीक है, आपको ये कोड मैनुअली यहां से एंटर करना है। एक चीज और ध्यान दे, यहां से मैं बैक चलता हूं, फिर से मैं फॉर्मेट डेटा पे क्लिक करता हूं तो ये देखिए कोड चेंज हो गया। तो कोड चेंज होता रहता है, कोड को लेकर आपको कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। ये देखिए कोड चेंज हो गया। अब आपको ये कोड यहां से मैनुअली एंटर करना है, तो कोड एंटर करते हैं 8585। जैसे ही कोड एंटर करेंगे तो यहां पे देखिए ये मैसेज आ गया। अब यहां पे ध्यान दीजिए दोस्तों, ये मैसेज में बाकायदा यहां पे मेंशन किया गया है कि जब आप डिवाइस को हार्ड रीसेट करेंगे तो ये देखिए यहां पे लिखा है इंटर द google account, ये देखिए, ठीक है, यानी कि हार्ड रीसेट करने के बाद भी आपको google account यानी कि जीमेल अकाउंट यहाँ पे इंसर्ट करना होगा, ऐड करना होगा। ओके, तो इसीलिए मैंने आपको बताया कि हार्ड रीसेट करने के बाद डिवाइस आपकी FRP लॉक हो जाती है, यानी कि google account lock हो जाती है। ओके, फिलहाल हमें अनलॉक करना है, इसलिए हम सिंपल फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे। वाइपिंग प्रोसेस हो रहा है, कुछ सेकंड वेट करिए। जैसे ये प्रोसेस कंप्लीट होगा आपको डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ जाएगा। और ये देखिए प्रोसेस कंप्लीट हुआ, डेटा फॉर्मेटेड का मैसेज आ गया। फाइनली आपको क्लिक कर देना ओके पे। मैंने ओके पे क्लिक किया। ओके पे क्लिक करते ही डिवाइस आपकी रिबूट हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस रिबूट हो गई। और अब दोस्तों आपको वेट करना है डिवाइस को पूरी तरह से एक्टिव होने के लिए, यानी कि चालू होने के लिए। जब डिवाइस रिबूट होकर एक्टिव होगी तो आप देखेंगे दोस्तों आपके डिवाइस का pattern, pin या password lock पूरी तरह से रिमूव हो जाएगा और डिवाइस आपकी कंप्लीटली अनलॉक हो जाएगी। लेकिन दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर इस डिवाइस में जीमेल अकाउंट ऐड है, यानी कि जीमेल आईडी ऐड है, तो डिवाइस आपकी FRP लॉक होगी। तो इसका भी सोल्यूशन मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। इससे पहले दोस्तों अगर आपको किसी भी ब्रांड की कोई भी डिवाइस घर बैठे बैठे अनलॉक करवानी हो तो आप मुझसे जरूर कांटेक्ट करिए। मेरा कांटेक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिलहाल डिवाइस हमारी रिबूट हुई है और यहाँ पे वीडियो को मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूंगा, क्योंकि वीडियो लॉन्ग होगी तो वीडियो को मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करूंगा। और आगे जब डिवाइस FRP लॉक हो जाएगी, यानी कि जीमेल आईडी लॉक हो जाएगी, तो उसको कैसे रिमूव करना है ये भी आपको वीडियो में बताऊंगा। तो दोस्तों डिवाइस को हमने हार्ड रीसेट किया, डिवाइस हमारी रिबूट होकर पूरी तरह से एक्टिव हो चुकी है। आप देख सकते हैं डिस्प्ले पे किसी भी टाइप का लॉक शो नहीं कर रहा है। लेकिन दोस्तों मैंने आपको बताया था कि हार्ड रीसेट करने के बाद डिवाइस आपकी FRP लॉक हो जाती है, ठीक है। तो इस वीडियो को ध्यान से देखिए। इस वीडियो में मैं आपको Realme Narzo 50a का FRP bypass करने का सबसे लेटेस्ट तरीका बताऊंगा। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको कंफर्म कर दूंगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Realme Narzo 50a, ये पूरी तरह से FRP लॉक है, यानी कि जीमेल अकाउंट लॉक है। यहाँ पे ये चार बॉक्सेज हैं, तो आपको स्टेप बाय स्टेप इन चारों बॉक्सेस को चेक करके रखना। उसके बाद नेक्स्ट करिए, यहां से फिर से आप नेक्स्ट पे क्लिक करिए। यहां ध्यान दीजिए, यहां पे देखिए ये मैसेज आ गया, कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे है। और अब दोस्तों अगर आप स्किप पे क्लिक करेंगे ना तो आप देखेंगे आपको ये मैसेज आएगा। तो ये मैसेज आ गया, तो यहाँ पे आपको करना क्या है, सबसे पहले यहाँ पे डिवाइस को किसी वाईफाई से कनेक्ट करना है, क्योंकि डिवाइस में नेट का चलना जरूरी है। तो यहाँ पे डिवाइस को मैं वाईफाई से कनेक्ट कर लेता हूं। डिवाइस कनेक्ट हो गई। अब यहां से करेंगे नेक्स्ट। कुछ सेकंड वेट करिए, आपको पूरी तरह कंफर्म हो जाएगा कि मेरे पास ये जो डिवाइस है Realme Narzo 50a, ये पूरी तरह से FRP लॉक है, यानी कि जीमेल अकाउंट लॉक है। ध्यान दीजिए, जब आप डिवाइस को हार्ड रीसेट करेंगे तो डिवाइस आपकी 100% FRP लॉक होगी, यानी कि जीमेल अकाउंट लॉक होगी। यहां डोंट कॉपी मैंने क्लिक किया और ये देखिए डिवाइस पहले pattern लॉक थी, इसलिए देखिए यहां पे pattern लॉक का ऑप्शन आ गया। अगर पिन या password लॉक होता तो पिन या password का ऑप्शन यहां पे आता, ठीक है।
pattern का ऑप्शन है और pattern हमें नहीं पता है तो इस ऑप्शन को हम ऊपर से कैंसिल करेंगे और अब देखिएगा यहाँ पे लिख के आएगा वेरीफाई योर अकाउंट, यानी कि आगे चल के डिवाइस का FRP bypass करने के लिए आपको इसी डिवाइस का जीमेल अकाउंट वेरीफाई करना होगा, जो कि हमको नहीं पता है। आप देख सकते हैं वेरीफाई योर अकाउंट का ऑप्शन आ गया और यहाँ पे ईमेल आर फोन का ऑप्शन आ गया। ओके, तो कंफर्म हो गया कि डिवाइस FRP lock है। अब देखिए कैसे इसका FRP lock रिमूव करना है। सबसे पहले आप यहां से बैक जाएंगे कनेक्ट टू वाईफाई वाले ऑप्शन पे, यानी कि जहां पे आपने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया था। ओके, यहां पे हमने डिवाइस को वाईफाई से कनेक्ट किया है, सिंपल इस नेटवर्क पे क्लिक करेंगे। यहां पे दिखेगा शेयर, शेयर पे क्लिक करेंगे। शेयर के बाद नियर बाई दिखेगा, नियर बाई पे क्लिक करिए। नियर बाई के बाद आपको यहां से सिंपल कंटिन्यू पे क्लिक करना है, उसके बाद अलाउ पे क्लिक करना है। नीड हेल्प शेयरिंग दिखेगा, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करें। ऊपर की तरफ कोने में आपको थ्री डॉट दिखेगा, कुछ सेकंड वेट करेंगे तो ये थ्री डॉट दिखा, आप इस पे क्लिक करिए। उसके बाद शेयर आर्टिकल पे क्लिक करिए। शेयर आर्टिकल पे क्लिक करेंगे तो शेयर के ये सारे ऑप्शंस आपको दिखेंगे। आप इसे पकड़ के लेफ्ट से राइट ऐसे स्लाइड करिए। यहां पे दिखेगा मैसेज, मैसेज पे क्लिक करिए। उसके बाद आपको न्यू मैसेज पे क्लिक करना है। न्यू मैसेज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों टाइप नेम फोन नंबर का ऑप्शन आ गया, तो यहां पे आप कुछ भी टाइप कर दीजिए, एक्स वाई जेड कुछ भी। ओके, आपने जो टाइप किया है तो यहां पे देखिए सेंड टू आ गया, आप सेंड टू पे क्लिक करिए तो यहां पे मैसेज बॉक्स ओपन हो जाएगा और ऑटोमेटिक यहां पे ये मैसेज आ जाएगा। आपको करना क्या, ये सारे मैसेज को डिलीट कर देना, ठीक है। यहां से डिलीट करिए। डिलीट करने के बाद दोस्तों यहां पे आपको टाइप करना है W W W dot YouTube dot com. Display पे आप देख सकते हैं, तो मैंने टाइप किया, उसके बाद एस एम एस पे क्लिक कर दें। यहां पे देखेंगे यूट्यूब का एक लिंक दिखेगा, ये जो एरो है टैप टू लोड प्रीव्यू, आप इस पे क्लिक करें। कुछ सेकंड वेट करें तो यहाँ पे आपको यूट्यूब दिखेगा। यूट्यूब पे क्लिक करें तो आपके डिवाइस में यूट्यूब का एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। ये देखिए एप्लीकेशन ओपन हो गया। परमिशंस जो भी आए सारे परमिशन को आपको अलाउ करना है। कोने में अकाउंट है, अकाउंट पे क्लिक करिए, सेटिंग पे क्लिक करिए, लास्ट में अबाउट, अबाउट पे क्लिक करें। उसके बाद यूट्यूब टर्म ऑफ सर्विसेज पे क्लिक करेंगे तो आपके डिवाइस में क्रोम ब्राउजर ओपन हो जाएगा। Welcome to Chrome. Use without an account इस ऑप्शन पे क्लिक करें और उसके बाद आपको नो थैंक्स करना है। ओके, ये एड्रेस बॉक्स है, आप इस पे क्लिक करें। यहां पे आपको सिंपल टाइप करना है एड रोम। डिस्प्ले पे आप देख सकते हैं बिल्कुल सेम टाइप करिएगा। मैंने टाइप किया, उसके बाद एड रोम bypass पे आप क्लिक कर दें। यहां पे bypass google account 2024 दिखेगा, आप इस पे क्लिक करें तो आपके डिवाइस में एड रोम की मेन वेबसाइट ओपन हो जाएगी। ये देखिए एड रोम की मेन वेबसाइट ओपन हो गई। अब दोस्तों यहां पे देखेंगे ओपन सेटिंग का ऑप्शन है, आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे आपके डिवाइस की मेन सेटिंग यहां पे ओपन हो जाएगी। ये देखिए डिवाइस की मेन सेटिंग यहां पे ओपन हो गई। सबसे पहले दोस्तों इसका मॉडल नंबर मैं आपको कंफर्म कर देता हूं। अबाउट डिवाइस में आते हैं दोस्तों तो यहां पे देखिए Realme Narzo 50a और इसका सॉफ्टवेयर देखेंगे दोस्तों तो बिल्कुल लेटेस्ट डिवाइस हमारी बिल्कुल लेटेस्ट Android 13 से अप टू डेट है। ओके, अब हम बैक चलते हैं। बैक आने के बाद दोस्तों ऊपर आइए, यहां पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा दोस्तों home screen and lock screen का, आप इस पे क्लिक करें। उसके बाद आपको क्लिक कर देना है दोस्तों होम स्क्रीन लेआउट पे।
ये देखिए होम स्क्रीन लेआउट पे मैंने क्लिक किया तो ये देखिए डिवाइस का होम स्क्रीन यहाँ पे ओपन हो गया। ध्यान दीजिए ये सिर्फ और सिर्फ डिवाइस का होम स्क्रीन ओपन हुआ, अभी आपकी डिवाइस पूरी तरह से अनलॉक नहीं हुई है। जब आपकी डिवाइस पूरी तरह से अनलॉक हो जाएगी तो यहां से देखिए ऊपर से नोटिफिकेशन पैनल वर्क नहीं कर रहा है, ये प्रॉपर वर्क करने लगेगा। ओके, अब देखिए दोस्तों मेन्यू आप ओपन करिए। मेन्यू ओपन करने के बाद दोस्तों यहां पे देखेंगे एक एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा क्लोन फोन। ये रहा क्लोन फोन, आप इस पे क्लिक करें। ओके, तो ये देखिए क्लोन फोन एप्लीकेशन ओपन हो गया। और अब देखिए दोस्तों, अब आपके पास होना चाहिए कोई दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस, किसी भी ब्रांड की एक दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस आप ले लें। तो यहां पे देखिए दोस्तों मैंने एक दूसरी एंड्रॉयड डिवाइस ले ली है, ठीक है। अब इस डिवाइस में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको करना क्या होगा दोस्तों, इस डिवाइस में सेम एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करना है, यानी कि क्लोन फोन एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है, ठीक है। तो इसके लिए सिंपल आप प्ले स्टोर ओपन करेंगे। यहां प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सर्च पे क्लिक करिए, आपको टाइप कर देना है दोस्तों क्लोन फोन, ठीक है। क्लोन फोन टाइप करके सर्च करेंगे तो आपको एक एप्लीकेशन दिखेगा clone phone one plus app, ठीक है। आप इस पे क्लिक करिए और इस एप्लीकेशन को सिंपल इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक है। ध्यान से सुनिए, आपको कोई भी दूसरी डिवाइस लेनी है उसमें clone phone one plus app install करना है, ठीक है। तो यहां पे देखिए clone phone one plus app install हो गया, मैं इसे ओपन कर लूंगा। ओके, ओपन करने के बाद देखिए दोनों एप्लीकेशन का इंटरफेस बिल्कुल सेम है। अब आगे देखिए आपको करना क्या है। ये जो डिवाइस है ये न्यू डिवाइस है जो कि लॉक्ड है, तो this is the new device, आप इस पे क्लिक करिए। यहां से परमिशंस जो भी आए सारे परमिशन को आपको स्टेप बाय स्टेप अलाउ करना है। अदर एंड्रॉयड पे क्लिक करिए, यहां पे देखिए क्यूआर कोड आ गया। अब ये जो डिवाइस है ये ओल्ड डिवाइस है, तो this is the old device, आप इस पे क्लिक करें। परमिशंस जो भी ऑफ है तो आपको उसे ऑन करना है और अलाउ करना है, ठीक है। तो वीडियो को ध्यान से देखकर सारे स्टेप्स को फॉलो करिए। परमिशंस जो भी आए ना दोस्तों, आपको सारे परमिशन को स्टेप बाय स्टेप अलाउ करना है। ओके, यहां टर्न ऑन आ गया, टर्न ऑन पे क्लिक करते हैं। लोकेशन सर्विस ऑफ है, इसे ऑन करेंगे, उसके बाद बैक आएंगे। फिर से this is the old device, इस पे क्लिक करेंगे। यहां पे देखिए स्कैनर आ गया। अब आपको करना क्या, सिंपल ये क्यूआर कोड को स्कैन करना है, ठीक है। जैसे ही आप स्कैन करेंगे ना तो आप देखेंगे दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी। ये देखिए कनेक्टिंग, अभी कुछ सेकंड वेट करिए, दोनों डिवाइस आपस में कनेक्ट हो जाएगी। और यहां पे देखिए प्रिपेयरिंग डेटा, ये डेटा रीडिंग हो रहा है, थोड़ा सा वेट करेंगे यहां पे। ओके, ये देखिए डेटा रीडिंग कंप्लीट हो गया। अब सबके सामने चेक आ गया। आपको करना क्या है, सारे को अनचेक करना है। अनचेक करने के लिए सबसे ऊपर वाला बॉक्स इसे चेक करिए। ओके, और यहां से इसे अनचेक कर देंगे तो सारा ये देखिए सारा अनचेक हो जाएगा। ओके, उसके बाद लास्ट में आइए, आपको दिखेगा एप्स, एप्स पे क्लिक करें, सारे एप्लीकेशंस की लिस्ट यहां पे आ जाएगी। रैंडम कोई एक एप्लीकेशन चेक करना है, कोई भी एक एप्लीकेशन आप ऐसे चेक करिए। ओके, उसके बाद ऊपर से ओके करिए, स्टार्ट मिग्रेशन पे क्लिक करिए, यहां से कंटिन्यू करिए और ये देखिए password मैं यहां से वेरीफाई कर देता हूं।
ठीक है, password वेरीफाई करने के बाद दोस्तों ये देखिए सेंडिंग और ये देखिए रिसीविंग। एक एप्लीकेशन जो मैंने चेक किया वो एप्लीकेशन सक्सेसफुली इस डिवाइस में ट्रांसफर हो जाएगा। ये देखिए ट्रांसफर कंप्लीट, यहां से हम डन करते हैं, एप्लीकेशन इस डिवाइस में चला गया। अब इस डिवाइस का वर्क फिनिश, तो इसको मैं साइड में रख लेता हूं। अब यहां पे ध्यान दीजिए दोस्तों, एक एप्लीकेशन हमने क्लोन फोन का यूज करके इस डिवाइस में सेंड किया जो कि सक्सेसफुली इस डिवाइस में सेंड हो गया। यहां पे मिग्रेशन कंप्लीट का ऑप्शन आ गया, तो यहां से हम डन कर देंगे। ओके, नेविगेशन का दो ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं, बटन गेस्चर, किसी एक को सेलेक्ट करें, उसके बाद आप नेक्स्ट पे क्लिक करें, ऊपर से इस ऑप्शन को आप स्किप कर दें, यहां नीचे से डन पे क्लिक करें और ये देखिए Realme UI नीचे की तरफ आ गया गेट स्टार्टेड, आप इस पे क्लिक करें और बस अब जाके आपकी डिवाइस कंप्लीटली अनलॉक हो गई। इसका FRP lock यानी कि जीमेल अकाउंट लॉक और साथ ही साथ pattern, pin और password lock रिमूव करने का तरीका इस वीडियो में मैंने आपको बहुत अच्छी तरह बताया। उम्मीद है वीडियो आपको जरूर पसंद आएगी। अब देखिए दोस्तों, जब डिवाइस अनलॉक हो जाएगी तो ऊपर से जो नोटिफिकेशन पैनल आप देख सकते हैं प्रॉपर वर्क कर रहा है। ओके, तो ये पूरा फुल प्रोसेस था दोस्तों Realme Narzo 50a का pattern, pin या password lock रिमूव करने का या डिवाइस का FRP lock रिमूव करने का। वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइएगा। अच्छी लगती है तो वीडियो को शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching this video.